इस वक्त हम जींद में हैं और मेरे साथ नीलम के भाई रामनिवास हैं, उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि अब परिवार अगला कदम क्या उठाने जा रहा है। रामनिवास जी, पहले तो हमें बताइए, कल से कोई कम्युनिकेशन हुआ है नीलम के साथ, कोई बातचीत हुई है?
नहीं, कोई बातचीत नहीं हुई, ना कोई संदेश आया, ना कोई मैसेज आया कि उसको कहाँ पे रखा गया है, किस सेल में है, कोई थाने में है, कोई पता नहीं है, कोई मतलब कुछ भी उसका पता नहीं चला हमें।
बार बार सवाल ये उठ रहा है कि नीलम ने जो कदम उठाया कि वो किसी संगठन से जुड़ी हुई थी और ये अचानक नहीं उठ सकता, कभी परिवार को आपको इसके बारे में पता लगा, कोई जानकारी मिली या कोई क्लू मिला?
कुछ नहीं सर, ये सब कहने की बात है। हमें तो सिर्फ यही पता था कि वो यहाँ पे खटखट टोल पे जो धरना दे रखा था किसानों ने, उसमें जाते थे, हम सभी जाते थे, चाहे आप उसको संगठन लगा लो चाहे कुछ भी लगा लो, उसमें तो जाते थे, हम भी जाते थे, सभी जाते थे। बाकी उसका कोई भी राजनीतिक संबंध नहीं है किसी पार्टी से, किसी भी संगठन से कोई संबंध नहीं है। और ये बात उसने खुद अपने मुख से बोली है।
तो पाँच छः महीने से घर से दूर रह रही थी, क्यों रह रही थी और पीजी में कब तक वो रही, कब छोड़ा उन्होंने?
छोड़ने की बात तो अभी मीडिया से पता चली मेरे को भी कि 25 तारीख को उन्होंने पीजी छोड़ दी थी।
ठीक है,
वो तकरीबन 6-7 महीने हो गए वो हिसार में स्टडी कर रही थी।
क्या तैयारी कर रही थी? और बेरोजगारी, ये ठीक है कि उनको नौकरी अभी तक नहीं मिली, कितना इतना बड़ा इशू कैसे बन सकता है? ये सिर्फ यही कारण था या आप क्या लग रहा है आपको?
नहीं, कारण तो मैं तो इसकी अकेले की बेरोजगारी का नहीं है ये। ये जो युवा है, जो पढ़ लिखे हैं, जो इधर कोई बीए कर रहा है, कोई एमए कर रहा है, कोई एमफिल कर रहा है, किसी को रोजगार नहीं है। सभी ऐसे कोई रेडी लगा रहा है बेचारा, कोई कुछ कर रहा है। अब गुजारा तो करना पड़ेगा। शुरुआत में तो बोलते थे कि अपने देश के युवा पढ़ नहीं रहे, देश पढ़ेगा तभी तरक्की करेगा, तभी आगे बढ़ेगा। अब देश के युवा पढ़ने लग रहे हैं, तरक्की तो अब भी नहीं हो रही, रोजगार है ही नहीं है किसी के पास।
तो क्या आप इसको जायज़ ठहराएंगे जो किया आपकी बहन ने, या क्या आपकी राय है?
जो उन्होंने काम किया है, जो कदम उठाया है, वो गलत उठाया है, बिल्कुल गलत उठाया है, मैं उसमें सहमति नहीं है मेरी। लेकिन जो उन्होंने आवाज़ उठाई है मैं उससे बिल्कुल सहमत हूँ और मैं उस आवाज़ के दम पे मैं उसके साथ खड़ा हूँ।
क्या दिल्ली पुलिस या किसी जांच एजेंसी ने अब तक संपर्क किया आपसे?
नहीं, किसी के साथ कोई संपर्क नहीं हुआ, किसी ने कोई फ़ोन नहीं किया, बस लोकल यहाँ से आए थे पूछताछ के लिए, बस, और कोई नहीं आया।
आपको पता है यूएपीए के तहत मामला दर्ज किया गया उनके खिलाफ?
हाँ, मेरे को पता है, सब पता है भाई।
क्या आप किस तरीके से आगे बढ़ेंगे, क्या परिवार चाहता है?
अब तो परिवार तो ये चाहता है कि भाई साहब जो आराम से पूछताछ की जाए, जो ये धाराएं लगाई है उन्होंने वो सरासर गलत लगाई है, उनको हटाया जाए, यही गुजारिश है हमारी। तो इनको एक स्टूडेंट के हिसाब से ट्रीट किया जाए, एक देखा जाए तो स्टूडेंट हैं, इनकी पढ़ाई को देख ले, किसी को भी देख ले, कुछ भी देख ले, अगर इन पे अगर पहले कोई मुकदमा दायर है फिर आप इस पे वो धारा लगा सकते हैं, लेकिन उन्होंने सिर्फ प्रोटेक्ट किया है और वो सभी का अधिकार है। अगर कोई नहीं सुनेगा या तो बंदा कोर्ट में जाएगा या फिर संसद में जाएगा, क्योंकि रोड पे तो आते हैं ये एमएलए मंत्री आते हैं, ऐसे हाथ करके निकल जाते हैं, कोई नहीं सुनता।
क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी से भी कोई संबंध था आपका, आपकी बहन का?
नहीं, अभी तक तो अभी तक तो भाई साहब किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से, राजनीति से कोई संबंध नहीं था। बाकी आगे देखते हैं, उनसे बात होगी neelam से, आज नहीं कल होगी, कल नहीं तो परसों होगी।
कानूनी लड़ाई लड़ेंगे आप?
हाँ लड़ेंगे, जरूर लड़ेंगे।
ठीक है, थैंक यू. तो राम निवास हैं, भाई हैं neelam के, जो कह रहे हैं कि कानूनी लड़ाई वो ज़रूर लड़ेंगे, लेकिन उनकी बहन ने जो किया वो भी उसका समर्थन नहीं कर रहे। हालांकि वो कह रहे हैं कि उनके मुद्दे ठीक हैं, मुद्दों में कोई खराबी नहीं है, मुद्दे बिल्कुल सही हैं, लेकिन जो तरीका था वो गलत है। लेकिन फिर भी वो अपनी बहन के लिए कानूनी जो लड़ाई है उसको लड़ेंगे। जींद से जर्नलिस्ट राजेश के साथ मनोज कुमार, TIMES NOW Navbharat।